अगर आपका पैन कार्ड खो गया है तो इसमें कोई परेशानी होने की बात नहीं। इस प्रकार से डाउनलोड करें पैन कार्ड। सबसे पहले हम अपने क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे मोबाइल के, उसमें T I L T I N लिखेंगे dot N N A S D L dot com और सर्च करेंगे। सर्च होने के बाद हम डेस्कटॉप साइट में लगा लेंगे, जिससे हमारा पेज कंप्यूटर की तरह खुल जाए। जब हमारा पेज खुल जाएगा तो जितने भी ऑप्शन आएंगे हम कंटिन्यू करते हुए आगे का प्रोसेस करेंगे। कंटिन्यू, कंटिन्यू और कंटिन्यू। जब हो जाएगा कंटिन्यू तो पैन कार्ड न्यू फैसिलिटी पे क्लिक करेंगे। पैन कार्ड, उसके बाद हमारा पैन कार्ड प्रिंट पे क्लिक करेंगे। पैन कार्ड नंबर डालेंगे, पैन पैन में पैन कार्ड नंबर डालेंगे। चलो हम अपना पैन कार्ड नंबर फिल कर लेते हैं, जो मेरे पैन कार्ड का नंबर है। हमने अपना पैन कार्ड नंबर फिल कर लिया। उसके बाद मैं आधार कार्ड नंबर डालूँगा, जो मेरा आधार कार्ड नंबर है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद मैं डेट ऑफ बर्थ डालूँगा जो पैन कार्ड में है। मैंने डेट ऑफ बर्थ डाल ली और बॉक्स पर टिक मार्क लगा के आगे बढ़ जाऊंगा। अब कैप्चा अपना फिल कर लूँगा। एक बात की विशेष ध्यान रखें, अगर आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं रजिस्टर्ड है तो आप पैन कार्ड नहीं डाउनलोड कर पाएंगे। कृपया आधार में मोबाइल नंबर लगना आवश्यक है, तभी आपका पैन कार्ड डाउनलोड होगा। चलो कैप्चा फिल कर लिया, सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद देखो मेरी पूरी डिटेल पैन कार्ड की आ गई, जो पैन कार्ड में है। हम मोबाइल नंबर पर टिक कर लेंगे, जिससे मेरा ओटीपी आएगा, जनरेट होगा। मेरा वन टाइम पासवर्ड आ जाएगा। ये मेरा वन टाइम पासवर्ड आ चुका। हम अपना पासवर्ड फिल कर लेंगे।
फिल करने के बाद वॉलेट पर क्लिक करेंगे। वॉलेट पर क्लिक करने के बाद मेरा पेज खुल गया, जो मेक ऑफ पेमेंट का है। इस पेज में हमें डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग या किसी यूपीआई ऐप से अपना पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट प्रूफ पे क्लिक करेंगे तो पचास रुपये का पेमेंट मांग रहा है। अगर हम पचास रुपये का पेमेंट कर देंगे तो मेरा पैन कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। एनी ऐप से भी, किसी ऐप से भी कर सकते हैं, चाहे पेटीएम हो, चाहे वॉलेट से या डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, किसी से भी कर सकते हैं। आप किसी से कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दें। धन्यवाद।